हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल मिश्रा स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel education lover love for education में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा है कि मैं इस वीडियो में इंडियन कोस्ट गार्ड की जो एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग जो अपडेट आई है उस अपडेट के बारे में बात करूंगा। क्या अपडेट है और कब आपका एडमिट कार्ड रिलीज होगा, इन सारे कुछ बातें इस वीडियो में करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि आपने कोस्ट गार्ड GD, DB और यांत्रिक का फॉर्म डाला है, उन सब के रिगार्डिंग कोस्ट गार्ड ने एडमिट कार्ड की रिगार्डिंग एक अपडेट अपने Website पर डाली है, उस अपडेट की बात करेंगे। सबसे पहले चलिए उस अपडेट को देख लेते हैं, वो अपडेट क्या है। तो यह कोस्ट गार्ड का ऑफिशियल Website है। यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा कोस्ट गार्ड का ऑफिशियल Website है joinindiancoastguard.cdac.in। और ये सारे कुछ जो डिस्प्ले हो रहे हैं ICG Indian coast guard या कोस्ट गार्ड का ऑफिशियल Website है। तो आपको कोस्ट गार्ड के ऑफिशियल Website पे आ जाना है। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, वहां से भी जाके आप चेक कर सकते हैं खुद से। कोस्ट गार्ड का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, क्योंकि बहुत लोगों को आसानी से इसकी जो नई वाली Website है उस Website नहीं मिल पाती है, इस कारण उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो अब इस पेज पे आ जाएंगे आप होम पेज पे। होम पेज पे आने के बाद नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। एक मिनट फिर से आ रहा है वो, ये देखिए, admit card for stage 1 exam will be available for download 3 days before exam date. Exam date and name of exam city will be displayed shortly. Candidates are advised to regularly visit website. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे साफ साफ कोस्ट गार्ड ने कहा है कि वह जो आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे वह एग्ज़ाम से 3 दिन पहले डाउनलोड कर पाएंगे, एग्ज़ाम से 3 दिन पहले डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन जो आपकी एग्ज़ाम डेट और एग्ज़ाम सिटी है वह आपको कुछ दिनों में या यूँ कहे कुछ घंटों में रिलीज कर दी जाएगी। यहाँ पे इन्होंने साफ साफ लिख दिया है कि exam date and exam city will be available shortly. यहाँ पे देखिए नीचे पे शो हो रहा होगा, यहाँ पे exam date and name of exam city will be displayed shortly. तो यह कुछ ही दिनों में या यूँ कहें कुछ ही घंटों में आपको आपके सामने आ जाएगा कि आपका एग्ज़ाम किस सिटी में है, किस डेट को है, और आप जो आपका एडमिट कार्ड होगा वह 3 दिन पहले एग्ज़ाम से डाउनलोड कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ। और अगर आपने इंग्लिश की क्लासेस नहीं की है तो इंग्लिश की क्लासेस हमारे चैनल पर रेगुलरली बेसिस पे, तो वहाँ से जाकर आप इंग्लिश की अच्छी तैयारी कर सकते हैं। अभी भी आपके पास 10 से 12 दिन है, तो वहाँ से जाकर सारे वीडियोस को पढ़ सकते हैं, जिससे आपकी इंग्लिश में अच्छे स्कोर हो सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अपने नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।